हेलो दोस्तों, आज 19 December 2021 के करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले 18 December के करंट अफेयर को रिवीजन कर लेते हैं। तो चेयरमैन बने हैं अभी चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के MM नरावने। भूटान के हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड नगदक पेलगी खोलो से सम्मानित किया गया है PM Narendra Modi को। SJFI sportsman of the year बने हैं नीरज चोपड़ा। वहीं पे sports women of the year बने हैं मीराबाई चानू एंड SJFI medal से सम्मानित किया गया है सुनील गावस्कर को। Which space agency enter the solar atmosphere, यानी कि सन के आउटर लेयर में कौन पहुंचा है? तो नासा पहुंचा है, नासा के Parker solar probe. Which state या फिर UT rolled out trilingual land passbook in Urdu, Hindi and English? तो इसको मतलब लॉन्च करा है, मतलब इशू करा है जम्मू एंड कश्मीर ने। Which state has launch Mission Shakti living lab project? तो इसको लॉन्च किया है उड़ीसा ने। What was the world's first SMS? तो दुनिया का पहला SMS जो कि मैरी क्रिसमस था। Chief of staff of eastern naval command ये कौन बने हैं? तो संजय वत्सायन। अगला है which state top the list of Atmanirbhar Bharat Rozgar Yojana beneficiaries? तो रोजगार मतलब आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के बेनिफिशरी के लिस्ट में टॉप करा है Maharashtra. Mother Teresa memorial award से 3 लोगों को सम्मानित किया गया है, अनिल प्रकाश जोशी, विद्युत मोहन एंड रिधिमा पांडे को। ग्लोबल CEO बने हैं फ्रेंच फैशन हाउस चैनल के लीना नायर, जो कि एक ब्रिटिश इंडियन है। एक बुक है जिसका नाम है प्राइड प्रीजुडिस एंड पंडित्री, इनके लेखक है शशि थरूर। तो आज का पहला क्वेश्चन है, बड़े राज्यों की श्रेणी में यानी कि लार्ज स्टेट कैटेगरी में कौन सा राज्य फंडामेंटल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी में टॉप किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी वेस्ट बंगाल। तो fundamental literacy and numeracy index जिसको रिलीज़ किया है economic advisory council to the prime minister यानी कि EACPM, and इसको प्रिपेयर करा है इंस्टीट्यूट फॉर कॉम्पिटिटिवनेस। तो ये इंस्टीट्यूट ने इसको प्रिपेयर करा है। तो लार्ज स्टेट कैटेगरी में टॉप किया है वेस्ट बंगाल एंड वहीं पे लास्ट है बिहार। स्मॉल स्टेट कैटेगरी में टॉप किया है केरला एंड लास्ट में है झारखंड। यूनियन टेरिटरीज के कैटेगरी में टॉप किया है लक्षद्वीप। वहीं पे नॉर्थ ईस्ट स्टेट में टॉप किया है मिजोरम। तो इस इंडेक्स में 4 पिलर्स है एंड इस 4 पिलर्स में 41 इंडिकेटर्स के अकॉर्डिंग स्टेट्स को रैंक किया जाता है। तो ये 5 पिलर्स कौन कौन से हैं? तो पहला है educational infrastructure, access to education यानी कि शिक्षा तक पहुंच, basic health, learning outcomes and governance यानी कि शासन। तो ये 5 पिलर्स हैं एंड इनके 41 इंडिकेटर्स के अकॉर्डिंग स्टेट को रैंक किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, international arbitration and mediation centre का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी हैदराबाद में। तो IAMC यानी कि international arbitration and mediation centre, जिसका उद्घाटन करा है chief justice of India NV Raman and Telangana के CM के चंद्रशेखर राव ने। और इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो हैदराबाद में, तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में। तो IAMC it will resolve the problem quickly that arose due to the lack of sufficient जजेस। तो ये पर्याप्त न्यायाधीशों की कमी के कारण उत्पन्न हुई समस्याओं का शीघ्र समाधान करेगा, ठीक है। तो इससे जो मतलब इस IAMC में जो पहला केस होगा वो पहला केस होगा ललित मोदी का फैमिली डिस्प्यूट केस। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने 3 नए जिले तसेमिन्यू, न्यूलैंड एंड चुमुकेदिमा बनाए हैं? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी नागालैंड ने। तो रिसेंटली नागालैंड गवर्नमेंट ने 3 न्यू डिस्ट्रिक्ट को क्रिएट करा है। पहला है तेसेमिन्यू जो कि दीमापुर से अलग होगा, दूसरा है न्यूलैंड जो कि दीमापुर से अलग होगा, तीसरा है चुमुकेदिमा, ठीक है, और ये कोहिमा डिस्ट्रिक्ट से अलग होगा। तो अभी टोटल नागालैंड में 15 डिस्ट्रिक्ट्स हो जाएंगे। तो नागालैंड की बात करते हैं, उसकी कैपिटल है कोहिमा, गवर्नर है जगदीश मुखी जो कि एडिशनल चार्ज में है, एंड जगदीश मुखी ये असम के भी गवर्नर है, ठीक है, एंड चीफ मिनिस्टर है नेपियू रियो। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में new generation ballistic missile Agni P का सफल परीक्षण कहाँ से किया गया है? तो इसका सही उत्तर option A APJ Abdul Kalam island से, ठीक है। तो अग्नि P5 जिसको अग्नि प्राइम कहते हैं, ये एक new generation nuclear capable ballistic missile है एंड इसको सक्सेसफुली टेस्ट फायर करा है DRDO ने। और ये कहाँ से किया गया है? तो डॉक्टर APJ Abdul Kalam island से, जो कि उड़ीसा में स्थित है, ठीक है। तो अग्नि पी जो कि ये एक एडवांस वर्जन है अग्नि सीरीज़ का, मतलब अग्नि सीरीज़ के बैलिस्टिक मिसाइल का। तो अग्नि सीरीज़ को देख लेते हैं। तो अग्नि 1 जिसकी रेंज है 700 किलोमीटर, अग्नि 2 इसकी रेंज है 2000 किलोमीटर, अग्नि 3 एंड 4 जिसकी रेंज है 2500 से 3500 किलोमीटर एंड अग्नि 5 जिसकी रेंज है 5000 किलोमीटर, ठीक है। तो अग्नि 5, अग्नि पी जो अग्नि प्राइम कहते हैं, उसका सफल परीक्षण किसने करा है? तो DRDO। इसका फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation. कब बना था? तो 1958 में। हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में एंड इसके चेयरमैन है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहे रमना काली टेम्पल किस देश में स्थित है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी बांग्लादेश में। तो रमना काली टेम्पल जो कि बांग्लादेश की राजधानी ढाका में स्थित है and this temple was destroyed by Pakistani force during 1971 war. तो 1971 के वार में पाकिस्तानी फोर्स के द्वारा इस टेम्पल को डिस्ट्रॉय कर दिया गया था। एंड यह भी चर्चा में इसलिए है क्योंकि रिसेंटली प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने इसके रिकंस्ट्रक्टेड रमना काली टेम्पल को उद्घाटन करा है। अगला क्वेश्चन है, logistic unified logistics interface platform यानी कि यूलिप हैकथॉन किसने लॉन्च किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी DPIIT ने। तो logistics unified logistics interface platform यानी कि यूलिप हैकथॉन इसको लॉन्च किया गया in line with the objective of PM Gati Shakti and इसको लॉन्च करा है DPIIT ने यानी कि department for promotion of industry and internal trade, जिसको ऑर्गेनाइज करा है NITI Aayog and Atal innovation mission ने मिलकर। तो ये यूलिप यानी कि यूनिफाइड लॉजिस्टिक्स इंटरफेस प्लेटफॉर्म जिसके जरिए 14% हाई लॉजिस्टिक कॉस्ट को रिड्यूस किया जाएगा। इसके जरिए इंडिया के कॉम्पिटिटिवनेस को इन्हांस किया जाएगा इन the global trade और ये प्रोवाइड करेगा एक रियल टाइम इंफॉर्मेशन। तो ये लॉजिस्टिक कॉस्ट क्या होता है? तो कोई भी प्रोडक्ट या फिर सर्विस या गुड जिसको मार्केट में उतारने के लिए जितना भी एक्सपेंडिचर यानी कि खर्च होता है उसको लॉजिस्टिक कॉस्ट कहते हैं, ठीक है। जिसमें से ट्रांसपोर्ट, स्टोरेज कॉस्ट या फिर शिपिंग कॉस्ट ETC ये सारी चीज़ शामिल रहते हैं, ठीक है। तो इसका मिशन होगा, मतलब इसका एम होगा 14% हाई लॉजिस्टिक कॉस्ट को रिड्यूस करना। अगला क्वेश्चन है, सुपर टाइफून राई हाल ही में किस देश से टकराया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी फिलीपींस से। तो टाइफून राई जो कि करेंटली एक पावरफुल ट्रॉपिकल साइक्लोन है जो कि रिसेंटली हिट किया है फिलीपींस को एंड इस साइक्लोन को फिलीपींस में टाइफून ओडेट के नाम से जाना जाता है। तो 2021 के कुछ इंपॉर्टेंट साइक्लोन को देख लेते हैं जिसका नाम अलग अलग कंट्रीज़ ने दिया है। तो साइक्लोन जवाद जो कि हाल ही में चर्चा में था, इसका नाम रखा है सऊदी अरेबिया ने। साइक्लोन शाहीन जो कि कतर ने रखा है। साइक्लोन यास जो कि ओमान ने इसका नाम रखा है। साइक्लोन तौकते ये भी बहुत ज़्यादा चर्चे में था, इसका नाम रखा है म्यांमार ने। साइक्लोन गुलाब पाकिस्तान ने एंड साइक्लोन निवार ईरान ने। अगला क्वेश्चन है, वर्ष का वैश्विक उद्यमी पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन बने? Who became the first Indian to receive global entrepreneur of the year award? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए कुमार मंगलम बिरला। तो global entrepreneur of the year award in business transformation in 2021 जिसको रिसीव करा है कुमार मंगलम बिरला, जो कि फर्स्ट इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट है जिन्होंने इस अवार्ड को रिसीव करा है। अच्छा, ये कुमार मंगलम बिरला जो कि आदित्य बिरला ग्रुप के चेयरमैन हैं प्रेजेंट हैं एंड इस अवार्ड को दिया जाता है TIE यानी कि the Indus entrepreneurs के द्वारा, ठीक है। तो इसके अलावा मतलब कुमार मंगलम बिरला के अलावा इस अवार्ड को वेरियस कैटेगरी में Elon Musk, Jeff Bezos and Satya Nadella को भी दिया गया है। तो एलन मस्क जो कि टेस्ला के CEO है एंड फाउंडर है स्पेस एक्स के, ठीक है। जेफ बेजोस जो कि अमेजन एंड ब्लू ओरिजिन के फाउंडर है, वहीं पे सत्या नडेला माइक्रोसॉफ्ट के CEO है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में गंगा एक्सप्रेसवे की आधारशिला किसने रखी है? Who laid the foundation stone of Ganga expressway recently? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी नरेंद्र मोदी, ठीक है। तो गंगा एक्सप्रेसवे जो कि एक ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट है एंड ये उत्तर प्रदेश का लॉन्गेस्ट एक्सप्रेसवे होगा एंड इसको 2024 तक मतलब इसको कंप्लीट कर दिया जाएगा, जो कि कनेक्ट करेगा Meerut district to Prayagraj district. अगला क्वेश्चन है, golden peacock environment management award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी सेल को, ठीक है। तो golden peacock environment management award 2021 जिसको रिसीव करा है सेल ने, सेल मतलब steel authority of India limited, and इस अवार्ड को दिया गया है इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स जो कि इंडिया में है, इसके द्वारा इस अवार्ड को दिया गया है, ठीक है। तो सेल यानी कि steel authority of India limited, इसका फॉर्मेशन हुआ था 1954 को। ये आते हैं अंडर मिनिस्ट्री ऑफ स्टील के, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में एंड इसके चेयरमैन है सोमा मोंडल। अगला क्वेश्चन है, किस शहर में grand finale of Vande Bharatam नृत्य उत्सव का आयोजन किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी दिल्ली में, ठीक है। तो वंदे भारतम जो कि एक यूनिक इनिशिएटिव है एंड ये इनिशिएटिव है ministry of defence and ministry of culture का, ठीक है। एंड इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है एज अ पार्ट ऑफ आज़ादी का अमृत महोत्सव। जो इसके विनर्स होंगे उनको मतलब 2022 के रिपब्लिक डे परेड में परफॉर्म करने का चांस मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कैबिनेट ने निम्नलिखित में से किसके लिए 1300 करोड़ की प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी है? Cabinet approved an incentive scheme worth 1300 crore for which of the following? तो इसका सही उत्तर option C both A and B, यानी कि RuPay card and Bhim UPI के लिए। तो रिसेंटली कैबिनेट ने इंसेंटिव स्कीम को अप्रूव किया है for promote RuPay debit card and Bhim UPI transaction, and इसके लिए गवर्नमेंट इन्वेस्ट करेंगे 1300 करोड़।